हेलो फ्रेंड्स, आज हम वेजिटेबल पुलाव बनाना सीखेंगे। इसके लिए हमने एक गिलास चावल लिए हैं, इसको अच्छे से धोकर भिगो दिया है और ये मिक्स वेजिटेबल है, इसमें गोभी, आलू और गाजर लिया है। एक कटोरी मटर, दो बड़े टमाटर और एक बड़ी प्याज और ये खड़े मसाले जिसमें तेज़पात पत्ता, लौंग और काली मिर्च क्रश करी हुई और एक बड़ी इलायची ये हमने इसमें ली है। ये धनिया पाउडर और ये हरा धनिया चॉप किया हुआ और ये प्याज कटी हुई। अब हमने कुकर में तेल डाल दिया है। तेल हमारा गरम हो रहा है। ये आधी कटोरी तेल हमने डाल दिया है। इसमें हमने थोड़ा जीरा डाला और अब इसके बाद हम इसमें खड़े मसाले डाल देंगे और इनको भूनेंगे। थोड़ा भूनने के बाद जब ये भुन जाएगा उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। अब ये भुन रहा है, अब हम इसमें प्याज डाल रहे हैं। अब इसको हम गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज के गोल्डन होने तक हमने इसको तलना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये प्याज को हम थोड़ा थोड़ी देर में चलाते रहेंगे और जब देखेंगे ये गोल्डन होगा तब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब ये गोल्डन होता जा रहा है, ये गोल्डन हो गया है। अब इसमें हम अदरक लहसुन का आधा चम्मच पेस्ट डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाएंगे। जब ये अच्छे से भुन जाएगा फिर इसमें हम टमाटर डाल देंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और ये धनिया पाउडर डाल दिया हमने इसमें और इसको अच्छे से भुनने देंगे। टमाटर को अच्छे से क्रश कर कर के करछी की मदद से इसको भूनेंगे। जब ये अच्छे से भुन जाएगा तब तक हम इसको करते रहेंगे जब तक अच्छे से ये भुन ना जाए। जब अच्छे से भुन जाएगा उसके बाद हम इसमें वेजिटेबल डालेंगे।
ये अब हमारा भुनने वाला है टमाटर। इसको अच्छे से क्रश करते रहेंगे। अब ये हमारा टमाटर भुन गया। अब हम इसमें मटर डाल देंगे और मिक्स वेजिटेबल हम इसके अंदर डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से चलाएंगे। इसको हम अच्छे से चलाएंगे और इसको थोड़ा सा भुनने देंगे सब्जियों को। थोड़ी सब्जियों को थोड़ी देर हम इसको ऐसे ही तेल में भुनने देंगे। इसके लिए कुकर ढक देंगे। अब देखो फ्रेंड्स, ये हमारी सब्जियां भुन रही हैं। थोड़ा सा और इसको आंच लगाएंगे। और उसके बाद हम इसमें चावल डालेंगे। ये हमारी सब्जियां भुन रही हैं। इसमें एक चम्मच हम नमक डाल देंगे। हमारे एक गिलास चावल में एक चम्मच नमक डलेगा। हमने एक चम्मच नमक डाल दिया है। पहले हमने नमक इसलिए नहीं डाला था क्योंकि जो सब्जियां हैं वो नमक सोख लेती हैं और फिर चावल में नमक कम लगता है और सब्जियों में ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हमने नमक लास्ट में डाला है चावल के डालते वक्त। और हमने दो गिलास पानी डाल दिया इसके अंदर। एक गिलास हमारा चावल है और दो गिलास हम पानी डाल दिया हमने। और इसको अच्छे से चलाकर अब हम कुकर को बंद कर देंगे। एक सीटी आने तक हमने इसको तेज़ आंच पर रखना है। ये हमने कुकर बंद कर दिया और एक सीटी आने तक हमने इसको तेज़ आंच पर रखना है। और जब एक सीटी आ जाएगी उसके बाद हम कुकर को, गैस को बंद कर देंगे और उसके थोड़ी दस मिनट बाद हम कुकर को खोलेंगे। फिर हमारा पुलाव तैयार हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये देखो हमारा ये चावल पक चुका है।
ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर पुलाव बना है, कितना लजीज देखने में ही, खुशबू कितनी अच्छी आ रही है इसके अंदर। और हमने हरा धनिया इसके अंदर ऊपर से डाल दिया है गार्निशिंग के लिए। और अब हम जिसको चला के देखेंगे चावल को, पुलाव को, देखो कितना सुंदर पुलाव हमारा बना है, कितनी अच्छी इसमें खुशबू आ रही है, कितना टेस्टी पुलाव बना है, देखते ही दिल खुश हो रहा है। अब इसको हम प्लेट में डालेंगे। ये देखिए, ये बहुत टेस्टी पुलाव है। ये देखिए, अब हमने इसको प्लेट में डाल दिया है। ये देखिए कितना सुंदर पुलाव है। Thank you.